आज के के रेसीपि को या है Oh my god है कि रसे के शुत लॉकी के पते का पकोड़े हुआ our each आप देख सकते हो ہमने लिया है लॉकी के कुछ साबूत पते एक खञिआचब एक शॉठ का वहा हुआ ही कि शॉट Τुम हमने प्याज को चॉप कर के रख हुआ है कुछ चौप किया हुआ हरे मिच तुछ नमक और चौप किया हुआ रसून तो चलिए आप हम बेशन का पेस्थ रेडी करते हैं इसमें नमक दल चुका है हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर जीरा पाउडर और थोड़ी सी सोडा ताकि हमारे पकोड़े क्रिस्पी रहें अब हम सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे थोड़ी से इसमें रिफाइन ओयल एड़ करेंगे और खुब अच्छी तरह से मिला लेंगे तरह से पानी एड़ करेंगे पेस्ट के लिए दोस्तों कराई में तेल रेड़ी है अब हम इसमें पकोड़े टलने जा रहे हैं अब हम पकोड़े को मेडियम फ्लेम में फ्राइ करेंगे ताकि पकोड़े जलना जाएं दोस्तों पकोड़े को बीच-बीच में पुलत-पुलत करते रहना है दोस्तों हमारे पकोड़े फ्राइ हो गई है अब हम इसको प्लेट में अलग से निकाल के रखेंगे यह देखि दोस्तों यह ओला पकोड़े विलकुल पत्ती के शेप में है दोस्तों अब हम दुसरे स्टाइल का पकोड़े तलने जा रहे हैं बेसन के पेस में डाल दिया हम लोगों ने चौक यह प्यांच कटा हुआ हरे मिर्च और कटा हुआ लसुन अब फाइनली दोस्तों हम पेस में एड़ करने जा रहे हैं कटा हुआ चौप किया हुआ लॉकी के पति पेस के साथ अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे कि चले दोस्तों हमारे दूसरे स्टाइल का पकोड़े के पेस तैयार है अब हम इसको तेल में तलने जा रहे हुआ अब ध्यान रिखेगा दोस्तों पकोड़े ओवर कुक नहों जाएं बीच बीच में उलक पुलक करते रहना है हम दोस्तों हमारे यह वाले पकोड़े भी लगबग फ्राइ वो चुकी है अब हम इसको प्लेट में अलग से निकाल के रखेंगे हैं तो दोस्तों अब टायम है प्लेटिंग का चलिया फ्लेटिंग करते हैं दोस्तों हम ने इसको ट्रमेटे सोस के साथ सर्फ किया है आप लोग दुसरे चटनी के साथ भी सर्फ कर सकते हो दोस्तों आप लौकी के पत्ते के पकोड़े को नास्ते के साथ लंजब्रेक भी चावल के साथ यभी शाम को चाई के साथ भी ले सकते हो अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर और अच्छी अच्छी रेसिपी बनाके खुद भी खाईए अपनों को भी खिलाईए और वीकेंड को एंज़र कीजेगा थैंक्स पर वाचिंग आवर वीडियो